उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले और अमेठी जिले के बीच से एक बड़ी खबर आ रही, जहां पर एक शिक्षक के परिवार को यहां पर चंदन वर्मा ने गोलियों से मार करके हत्या कर दी, जिसमें शिक्षक, उनकी वाइफ और दो लड़की की जो कि ऑन रोड यहाँ पर जो कि हत्या कर दी चंदन वर्मा। तो क्या है पूरी कहानी जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन ये पार्ट वन है। कल आपको पूरा केस स्टडी के साथ दूसरा पार्ट इसी केस के बारे में मिलेगा, लेकिन आज यही जानिए कि जो शिक्षक था उसकी वाइफ को लेकर के उसकी पोस्टिंग जो कि अमेठी में हुई थी और लेकिन जो रहने वाले थे वो रायबरेली जिले के रहने वाले थे, लेकिन उनकी शादी हो गई थी। 2020 में वो शिक्षक की नौकरी पा गए थे और उनकी पोस्टिंग अमेठी में हो गई थी। अपने परिवार के साथ में वो रह रहे थे। लेकिन जो चंदन वर्मा है ये भी उन्हीं के साइड के हैं रायबरेली के, लेकिन ये जो है रंगदारी करते थे अमेठी में, क्योंकि ये रंगदारी करने में बहुत ही माहिर थे और कहीं ना कहीं इनकी नज़र शिक्षक पे पड़ती है और इनको पता चलता है कि वो रायबरेली के रहने वाले हैं और उनकी पोस्टिंग यहीं पर हुई है, उनकी परिवार यहाँ पर भाड़े पर रहता है। क्योंकि वो शिक्षक थे तो परिवार को लेकर रहेंगे और अपनी दोनों बेटियों को अच्छी शिक्षा दिलाने के लिए शहर में रहने लगे थे। अब वो तो दिन भर चले जाते थे, शिक्षक हैं तो अपने स्कूल पर, लेकिन उसके बाद जो लव अफेयर जो हुआ चंदन वर्मा का उनकी वाइफ के साथ हो गया। अब धीरे धीरे इन लोगों का रिलेशन बढ़ता गया और धीरे धीरे इन लोगों का प्यार बढ़ता गया। उधर शिक्षक अपनी ड्यूटी करते थे और इधर इनकी पत्नी चंदन वर्मा के साथ इनका अफेयर हो गया था, घर पे आना जाना सारी चीज़ें हो गई थी। लेकिन कहीं ना कहीं अब यहाँ पर जो कि शिक्षक की वाइफ अब चंदन वर्मा से दूरी बना रही थी, लेकिन चंदन वर्मा अब उनको छोड़ना नहीं चाह रहा। वो यहाँ तक कि उनके पति से कह दिया था कि मैं इसके शादी कर कर मैं इसे रखूँगा। अब यहाँ तक बताइए, जब बात आ जाती है एक शादीशुदा महिला से अफेयर और उनके पति के ही सामने कहना कि आप छोड़ दो हम इसे रखेंगे, तो जब यहाँ पर दोनों के मामले में जब यहाँ पे हुई भड़क, तो फिर कहीं ना कहीं यहाँ पे चंदन वर्मा जो कि बंदूक में गोली भर के आए और उनके चारों लोगों को मार करके हत्या कर दी, शिक्षक की और उनके वाइफ के और दोनों लड़की की। तो कहीं ना कहीं अब पुलिस इनको पकड़कर इनको भी पैर पर गोली मार दी है। पुलिस ने भी अपना काम तो किया है, लेकिन पुलिस ने लेट करी है, क्योंकि जब ये छेड़छाड़ कर रहे थे उनकी पत्नी से और शिक्षक से, तब उन लोगों ने कंप्लेन पुलिस को करी थी, लेकिन तब पुलिस अगर जो सुनी होती तो आज फिर यहाँ पे चार परिवार का यहाँ पे हत्या नहीं होता। अब तक सलाखों के पीछे चंदन वर्मा रहता, लेकिन आज भी है। लेकिन चार लोगों की जान लेने के बाद दो छोटी छोटी मासूम बच्चियों का, एक टीचर का और एक उनकी वाइफ का। तो आपका इसके बारे में क्या फीडबैक है, अपना आप लोग कमेंट्स करिएगा। कल आपको ए टू जेड पूरा केस हिस्ट्री इस कहानी की मिलेगी जो कि उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले की है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें।